भारत ने रच दिया इतिहास पांच में वन नडे में साउथ अफरीकी टीम को रन से हरा कर सीरीश किया अपने नाम पोर्टे लिजबित में भारत ने साउथ अफरीकी टीम को 73 रन से हरा कर सीरीश पर कबड़ा जमा लिया 26 साल के इतिहास में पहली बार भारत के टीम साउथ अफरीका में कोई वन नडे सीरीश जीतने में सफलता पाई है आपको बता दें कि 245 रन का पीछा करने उतरी साउथ अफरीकी टीम 201 रन पर ओल आउट हो गई युजवेंद्र चाहल ने दो विकेट चटकाएं तो वहीं कुल दीपयादव ने सबसे ज्यादा चार विकेट जटके रतिये क्रिकेट टीम ने मंगलवार को सेंट जोर्ज पार्क मैदान पर खेले जा रहे पांच में वन नडे मैंच में दक्षिन अफरीका के सामने 275 रनों का लक्षे रखा है भारत ने पहले बल्लेबाजी का आमंतरन मिलने पर सलामी बल्लेबाज रोहित शर्मा की 115 रनों की पारी के दम पर निर्धारित 50 ओवरों में 7 विकेट खोकर 274 रन बनाए रोहित के अलावा विराट कोहली ने 36, शिकरदवन ने 34, श्रीहस अईयर ने 30 रनों की पारियां खेली दक्षिन अफरीका की तरफ से लूंगीन अगडी ने सबसे ज्यादा चार विकेट लिये खागी सोर अबादा को एक सफल तामिली, दो बलेबाज रन आउट हुए फिलाल आज के लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस पर लाइक का बटन जरूर दबाएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इस चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले शुक्रिया